दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Angel One में Demate Account कैसे Open करते हैं Complete Process बताने वाला हूँ अगर आप Share Market में Investment करने की सोच रहे हैं आप किसी Company का Share Buyer करने की सोच रहे हैं या Mutual Fund में Investment करना चाते हैं SIP करना चाते हैं ETF खरीदना चाते हैं या भारत सरकार के कोई भी Bond खरीदना चाते हैं जिसे भारत सरकार की Gold Bond आते हैं तो ऐसे ही भारत सरकार के बहुत सारे Bond रिलीज होते रहते हैं तो ऐसे में अगर आपको कहीं पर भी Investment करना है और आप सोच रहे हैं कि सबसे सांदार, सबसे अच्छा Demate Account में आपका Account Open होना चाहिए तो ऐसी Condition में दोस्तों मैं आपको बताऊं Angel One सबसे Best Demate Account है तो सबसे पहले मैं आपको Life Proof दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख लो, मेरे पास दोस्तों जरोदा भी है, अपिस्टोक भी है, Angel One भी है और Grow भी है चारो Demate Account मैंने Open कर रखे है और मैं चारो में ही ठीक है, ट्रेड करता हूँ चारो में ही मेरा Investment है मैं Guarantee से कह सकता हूँ अगर आपको सिर्फ पो सिर्फ इंटरफेस अच्छा चाहिए ठीक है, तो आपके लिए Grow App अच्छा है जहाँ पर आपको सबकोच इंटरफेस के इसाब से बहुत अच्छा देखने को मिलता है टोप किलास इंटरफेस है पर जब हम बात करते हैं टैक्स की, ठीक है, जब भी आपको इस्टोक बाई करते हैं, या ETF बाई करते हैं तो सबसे ज़्यादा चार्जस दोस्तो Grow App में लगते हैं अगर हम बात करेंगे सबसे अच्छा ऐसा डीमेट अकाउंट जहाँ पर आप स्टोक बाई करते हैं या ETF बाई करते हैं और जहाँ पर आपको मामूली सा चार्ज लगे तो ऐसी कंडिशन में दोस्तों आपके लिए Angel1 डीमेट अकाउंट सबसे सांदार है क्योंकि Angel1 डीमेट अकाउंट में सबसे कम चार्जस लगते हैं Angel1 में अपना डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपकी जो एज है वो 18 पिलस होनी चाहिए 18 साल कंपिलेट होनी चाहिए आपके पास अपना अधारगाड होना चाहिए पैनकाड होना चाहिए और भारत के किसी बैंक में आपके पास एक सिर्विंग अकाउंट होना चाहिए और यह सब कुछ अगर आपके पास है तो आप वीडियो की description में आपको एक link मिलेगा उस link पर click करेंगे अब जैसे यहाँ आप link पर click करेंगे आपको angel 1 का जो app है वो देखने को मिल जाएगा 5 में से 4.3 की rating है आपको देखने को मिलेगा install वाला option install पर click करेंगे जैसी click करेंगे दोस्तों यहाँ पर angel 1 install हो चुका है open पर click करेंगे अब उसके बाद आपको देखने को मिलेगे दोस्तों दो option login and sign up तो पहली बार यहाँ पर अपना account create कर रहे है sign up पर click करेंगे अब उसके बाद हमारे सामने evil interface आएगा यहाँ पर आपको अपना mobile number डालना है mobile number डालेंगे and next पर click करेंगे उसके बाद आपके सामने evil interface आएगा यहाँ पर आपको कुछ permission को अलाओ करना होगा grant permission पर click करेंगे उसके बाद permission को अलाओ कर देंगे अब उसके बाद आपके मॉइल नमबर पर एक OTP आएगा, OTP यहाँ पर डालकर Next पर क्लिक करेंगे, अब उसके बाद आपके सामने यवाला इंटरफेस आजाएगा, यहाँ पर आप फिर से Next पर क्लिक करेंगे, अब उसके बाद आपके सामने यवाला इंटरफेस आएगा, य यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, किसी एक Gmail ID को यहाँ पर select कर लेंगे, दोस्तों मैं आपको बता दू, जो भी आप यहाँ पर Gmail ID select करेंगे, और आप जो भी Angel One account में trading करेंगे, या stock खरेंगे, उसकी पूरी डिटेल, पूरी की पूरी डिटेल आपको जो है, आपकी Gmail ID पर देखने को मिल जाएगी, तो जो भी Gmail ID यहाँ पर select करेंगे, ऐसी Gmail ID select करेंगे, जो कि आपकी Permanent Gmail ID हो, जिसे आप हमेशा चलाने वाले हैं, यहाँ पर अपनी Gmail ID को select करेंगे, Continue with Google पर क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने यवाल इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, Add Pan Card, अब यहाँ पर देखने को मिलेगा, Permanent Account Number, आपका Pan Card का जो भी नंबर है, यहाँ पर डालेंगे, Add Summit पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों उसके बाद आपके सामने यवाल इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको डिजी लोकर का जो है, लोगो देखने को मिलेगा, नीचे आपको बतायागा है कि यहाँ पर आपका अधार कार्ट, Pan Card लिया जाएगा, वो डिजी लोकर के माधियम से लिया जाएगा, यहाँ पर आप देख भी सकते हो, दोनों जगट टिक लगे वे हैं, अधार कार्ट, Pan Card पर, simple यहाँ पर checkbox देखने को मिलेगा, इसको select करके authenticate आधार पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने येवाल इंटरफेस आएगा, यहाँ पर अपना आधार कार्ट के नंबर डालेंगे, and submit पर किलिक करेंगे उसके बाद दोस्तों digital locker का छैंकों का security password जो है उस password को यहाँ पर डालेंगे and done पर किलिक करेंगे अब आप इसे बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनका digital locker पर account create नहीं हुआ है तो ऐसे में forget my फिर पर किलिक करेंगे और आप यहाँ पर जो है अपने एक जो password है उसको create कर लेंगे आपकी जो profile हो बन जाएगी और अगर लगता है कि यहाँ पर आपकर आपका digital locker का password हो create नहीं हो रहा है तो इसी वीडियो के last में आपको एक दूसरी वीडियो मिलेगी जहाँ पर मैंने आपको detail में बताया है कि digital locker पर अपना जो है digital locker account कैसी create करते हैं done पर किलिक करेंगे अब उसके बाद आपके सामने एवल इंटरफेस आएगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अधार card पैन card जो है अब उसके बाद आपके सामने एवल इंटरफेस आएगा यहाँ पर आपको अपने bank account का number देना है फिर से bank account number देना है उसके बाद IFSC code डालेंगे and submit पर click करेंगे अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमसे एक selfie मांगी जा रही है कि हमें जो है एक selfie यहाँ पर capture करनी है तो open camera पर click करेंगे permission को allow करेंगे camera open हो जाएगा और अपनी एक selfie capture करके दोस्तो save and continue पर click करेंगे अब उसके बाद दोस्तों हमारे सामने यवाल इंटरफेस आएगा यहाँ पर देखने को मिलेगा signature submit your signature यहाँ पर अपनी finger यहनके अपनी उंगली से अपना नाम लिखेंगे और नाम लिखने के बाद दोस्तों submit पर click करेंगे अब उसके बाद आपके सामने यवाल इंटरफेस आएगा आपने जो भी अपना bank दिया है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपको option देखने को मिलेगा proceed, proceed पर click करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपके mobile number पर एक OTP आएगा OTP यहाँ पर डालकर confirm पर click करेंगे अब उसके बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा link and provide consent इस पर आप click करेंगे और जैसी click करेंगे दोस्तों आपके mobile number फिर से OTP आएगा OTP यहाँ पर डालकर submit confirm पर click करेंगे अब उसके बाद दोस्तों आपके सामने mobile interface आएगा यहाँ पर देखने को मिलेगा annual income detail आप एक साल के अंदर कितना पैसा कमा लेते हैं ठीक है वो income आपको यहाँ पर बतानी है तो आप इसमें से कुछ ही बता सकते हैं एक से लेकर 5 लाग 5 से 10 लाग ठीक है प्राइवेट सेक्ट में जो करते हैं प्राइवेट आपका अपना कोई business है तो business पर click करेंगे और अगर आप इन में से तीनों में नहीं आते हैं तो आप अधर पर select करके ठीक है यहाँ पर जो है दोस्तों पहले वाले पर आपको जो है यहाँ पर हमसे पूछा जाता है कि add up to 3 nominee for your account do you want to add a nominee now तो मैं आपको बता दूँ दोस्तों वैसे तो आप यहाँ पर अपना nominee जो है वो add कर सकते हैं पर सबसे पहले आप अपना अकाउट को create कर लें अब जब आपका account बन जाएगा तो उसके बाद कभी भी ठीक है आप अपने nominee को एक minute के अंदर यहाँ पर add कर सकते हैं तो do it later पर click कर देंगे और आप बाद में अपने nominee को add कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हमें फिर से अपना अधारकार का number डालना है और उसके बाद दोस्तों अधारकार का number डालेंगे नीचे आपको देखने को मिलेगा send OTP send OTP क्लिक करेंगे हमारे mobile number पर एक OTP आएगा OTP यहाँ पर डालेंगे और वेरिफाइबर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों हमारा जो है यहाँ पर उसके बाद दोस्तों हमारा जो है वेरिफिकेसन हो चुका है अब यहाँ पर देखने को मिलेगा we have received your document ठीक है it may take up to three working days complete the verification then click check out of app यानिके दोस्तों अब तीन दिन का समय लगता है तीन दिन के अंदर जो भी हमने Gmail ID दी है उस पर भी हमारी detail आजाएगी और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको detail देखने को मिल जाएगी तो आप explore app पर click करेंगे तो आपके सामने यह वाला interface आता है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों वोड़ा फोन बगर आपको देखने को मिल रहा है और इस तरीके से आप investment कर सकते हैं तो दोस्तों इस account को open करने के लिए इस app का direct link आपको वीडियो के description और comments box में मिल जाएगा आसा करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो वीडियो के like करें और channel को subscribe जरूर करें